गुड मॉर्निंग सबको। स्टार्ट करते हैं एक नया टॉपिक बेटा। जो जो मैं पढ़ाऊँगा उसको पहले सुनो, वीडियो पॉज कर लेना, फिर उसको लिख लेना। सुन रहे हैं? एकदम इजी कंसेप्ट है। Amalgamation of company का पूरा इंट्रोडक्शन, उसका जर्नल एंट्री दोनों कंपनी का बुक में करेंगे हम लोग, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बेटा amalgamation of company. Sir amalgamation होता क्या है? आप भी लाइफ में कभी ना कभी शादी करेंगे ना, तो वो भी एक अमलगमेशन है, दो लोग मिलते हैं। तो यहाँ कंपनी अमलगमेट होती है। सर कंपनी क्यों अमलगमेट होते हैं? आ, क्या होता है, कभी-कभी कंपटीशन को कम करने के लिए अमलगमेशन करते हैं। दो कंपनी है, दोनों टफ कंपटीशन दे रहे हैं और इसका फ़ायदा कस्टमर को मिल रहा है, तो दोनों बोल रहे हैं क्या अपन लड़ रहे हैं यार, चलो अमलगमेट हो जाते हैं। तो दो कंपनी दोस्ती कर लेते हैं। तो अमलगमेशन करने का एक कारण ये रहता है टू अवॉइड कंपटीशन, कंपटीशन नहीं करना है, दोस्ती कर लिया, दोनों मिलके बिजनेस करेंगे। दूसरा, कभी-कभी कुछ ऐसा रहता है कि एक कंपनी को कुछ डिसएडवांटेजेस है, दूसरा कंपनी को कुछ एडवांटेजेस है, इसके वजह से अमलगमेशन करते हैं। दोनों मिल जाएंगे तो वो जो कमियां हैं वो दूर हो जाएगा। जैसे एग्जांपल, मेरे पास लेबर का शॉर्टेज है, दूसरा कंपनी में लेबर दबा के काम नहीं है बिल्कुल, तो दोस्ती कर लेते हैं यार, दोस्ती कर लेंगे तो बिजनेस बहुत फॉर्म में चलेंगे। और भी कारण होता है, टैक्स का प्लानिंग की वजह से करते हैं, टैक्स बचाने के लिए भी करते हैं। तो सर हेलो, हेडफोन सब लोग यूज़ कर रहे हैं ना, हेडफोन लेके हेडफोन यूज़ करो। सुनो, तो दो कंसेप्ट है बेटा इसमें, एक अमलगमेशन किसको बोलते हैं और एब्जॉर्प्शन किसको बोलते हैं। Amalgamation, two company combined together by amalgamation, दो कंपनी दोस्ती कर लेते हैं और अपने बीच का दूरियां कम करके एक नया कंपनी बनाते हैं। जैसे एग्जांपल है, ड्राइंग देखो, एक कंपनी है ए लिमिटेड, एक कंपनी है बी लिमिटेड, ठीक है। ये दोनों का बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, दोनों कंपटीशन कर रहे हैं, तो दोनों ने एक जन एक बार सोचे क्यों नहीं दोस्ती कर ले, दोनों मिलके बिजनेस करते हैं। तो ए कंपनी अलग है, बी कंपनी अलग है, दोनों कंपनी आपस में डिसाइड किए कि हम एक नया कंपनी बनाएंगे, उसका नाम है अबे नहीं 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 ए बी लिमिटेड। तो ये कंपनी बंद होगा, ए लिमिटेड क्रॉस किया हूँ देखो, ए लिमिटेड बंद होगा, बी लिमिटेड भी बंद हो जाएगा और एक नया कंपनी बनेगा, उसका नाम है ए बी लिमिटेड। तो ए बी लिमिटेड के नाम पे रजिस्ट्रेशन करेंगे और ये कंपनी को बंद कर देंगे, क्योंकि कंपनी सब कानून के पॉइंट ऑफ व्यू से आता है ना, लीगल है ना, पेपर में होता है सब, तो उसको पेपर में बंद कर देंगे और एक नया कंपनी रजिस्टर्ड करेंगे ए बी लिमिटेड। तो सर जो कंपनी बंद होती है, जो कंपनी बंद होती है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं वेंडर कंपनी, बंदर नहीं, वेंडर कंपनी। क्या बोलते हैं?
हाँ, वेंडर कंपनी या दूसरा नाम क्या है, ट्रांसफरर। ट्रांसफरर जैसा होता है ना, ड्रावर ड्रावी, पाउलर पाउली, बेलर बेली, पहला पार्टी टर होता है, ओ आर टर, तो ट्रांसफरर। तो पहला पार्टी को बोलते हैं, जो कंपनी बंद होती है उसको ट्रांसफरर कंपनी बोलते हैं, और जो नया कंपनी बना उसको न्यू कंपनी बोलो या ट्रांसफरी कंपनी, दोनों वर्ड समझा, ड्रावर ड्रावी, वैसी ट्रांसफरर ट्रांसफरी। तो अमलगमेशन में क्या होता है, दो कंपनी बंद होती है और एक नया कंपनी बनता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल एयरटेल कंपनी है और, अ, जियो है, तो दोनों ने कंपटीशन को कम करने के लिए एयरटेल और जियो दोनों बंद कर दिए, एक नया कंपनी बनाए एयर जियो, ठीक है। तो एयर में जियो, तो वही है एग्जाम्पल था आपको समझाने के लिए अमलगमेशन क्या होता है। दो कंपनी बंद होती है, एक नया कंपनी बनती है, उसका नाम है, अ, ट्रांसफर या न्यू कंपनी। सर फिर एब्जॉर्प्शन क्या होता है, सबको अमलगमेशन समझा? हाँ सर। एब्जॉर्प्शन क्या होता है, एक कुछ कंपनी बहुत बड़े होते हैं और कुछ कंपनी छोटे होते हैं, तो वो उनका बिजनेस चल नहीं रहा है, तो वो अपना बिजनेस बेचना चाहते हैं किसी को। तो एग्जाम्पल एक रिलायंस कंपनी, आप सबको मालूम है रिलायंस कंपनी पावरफुल कंपनी, एक छोटा कंपनी है, एग्जाम्पल एबीसी कंपनी। तो एबीसी कंपनी अच्छा नहीं कर रही है परफॉर्मेंस, तो रिलायंस के पास बहुत पैसा है, वो खरीदना चाहता है और एबीसी अपने आप को बेचना चाहता है, तो रिलायंस ने एबीसी को टेक ओवर कर लिया, बेटा उसको गोद में ले लिया, ठीक है। तो रिलायंस ने एबीसी को एब्जॉर्ब कर लिया, एब्जॉर्ब। आज के बाद एबीसी कंपनी बंद हो जाएगी बेटा, क्रॉस क्यों, देखो एबीसी कंपनी बंद हो जाएगी और रिलायंस पहले से जितना असेट था प्लस एबीसी का भी असेट उसका हो जाएगा, तो रिलायंस कंटिन्यू चल रहा है। एब्जॉर्प्शन में केवल एक कंपनी बंद होती है, अमलगमेशन में दो दो कंपनी बंद होती है। समझ में आ रहा है? अमलगमेशन में दो दो कंपनी बंद होता है, एब्जॉर्प्शन में केवल एक कंपनी बंद होता है। हमने उसका असेट और लायबिलिटी अपने में खींच लिए पूरा, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं, आ, इसको दो पार्ट में समझते हैं। पहला देखो, अमलगमेशन हो एब्जॉर्प्शन हो, एंट्रीज क्या आता है, एंट्रीज तो वेंडर कंपनी का बुक में और न्यू कंपनी का बुक में, मतलब ट्रांसफर और ट्रांसफर एक बुक में एंट्री क्या आएगा। देखो ट्रांसफरर उधर भी रहता है, ट्रांसफर इधर भी रहता है और एब्जॉर्प्शन में भी रहता है। तो यहाँ पे बंद कौन हो रहा है, एबीसी बंद हो रहा है, तो एबीसी बन जाएगा ट्रांसफरर, रिलायंस बन जाएगा ट्रांसफरी। समझ में आ रहा है? जो बंद हो रहा है वो ट्रांसफरर कंपनी, ठीक है। तो जो कंपनी बंद होती है उसका बुक में क्या एंट्री आएगा और जो न्यू कंपनी है या ट्रांसफरी कंपनी उसका बुक में क्या एंट्री आएगा, यही समझते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। टन टन, ये देखो journal entry in the book of vendor company, journal entry in the book of किसका सर, वेंडर कंपनी का बुक में। तो ध्यान देना, आपको एकदम अच्छे से समझाऊंगा, सबको बैलेंस शीट दिखाई दे रहा है, ये देखो एक बैलेंस शीट, रुको थोड़ा सा ऊपर लेता हूँ। अब बैलेंस शीट आपको दिख रहा है, देखो हर क्वेश्चन में बैलेंस शीट देंगे। अगर एक कंपनी बंद हो रही तो एक कंपनी का बैलेंस शीट देंगे, दो कंपनी बंद हो रही तो दो कंपनी का बैलेंस शीट देंगे। आपको मैं टेक्निक सिखाता हूँ बेटा, बैलेंस शीट में ऐसा बैलेंस शीट नहीं देंगे, वो वर्टिकल देंगे, बहुत लेंथी दिखाई देगा, तीन तीन पेज का दिखाई देगा। आपको मैं एक शॉर्टकट टेक्निक समझा रहा हूँ। बैलेंस शीट आपको देंगे तो बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट में फिक्स असेट्स, इन्वेस्टमेंट, थोड़ा नीचे आओगे तो करंट असेट और कुछ लॉस रह सकता है, प्रॉफिट लॉस ये साइड आएगा तो लॉस होता है, ये side equity share, preference share, कुछ रिजर्व बचा के रखा रहेगा, कुछ लोन लिया है और लाइबिलिटी है, ठीक है। तो आपको मैं टेक्निक बता रहा हूँ, हमें ना बुक को क्लोज करना है। क्लोज मतलब नहीं कि बुक बंद करके नहीं बैठना, ओम शांति ओम, वो नहीं करना है, हमें बुक को क्लोज करना है हमेशा के लिए। ओके, आज के बाद यहाँ अकाउंटिंग नहीं होगा। तो सुनो, fix assets, investment, stock, debtor, सुन रहे हो, फिक्स असेट्स, इन्वेस्टमेंट, अभी ये सब एसेट है ना, वो न्यू कंपनी लेके जाएगी, है ना, न्यू कंपनी लेके जाएँगे, ट्रक लाएँगे, इमेजिन करो ट्रक लाए और सब फटाफट सब लाद दिए, लोड कर दिए, और लाइबिलिटी भी कुछ लेके गए, ट्रक में रख के लेके गए, इमेजिन। तो बेटा कुछ लेके जाएँगे, कुछ नहीं लेके जाएँगे, ऐसा भी तो हो सकता है। कुछ एसेट इधर ही छोड़ दिए, फर्नीचर वगैरह इधर ही छोड़ दिए, कुछ लाइबिलिटी इधर ही छोड़ दिए। तो आपको टेक्निक सिखाता हूँ, जो कंपनी बंद होती है, journal entry in the book of vendor company, vendor मतलब समझा जो क्रॉस किया था, उसका बुक में एंट्री कैसे करोगे ध्यान देना। सबसे पहला फिक्स असेट्स, इन्वेस्टमेंट, ये देखो इन सब के लिए एक rule, fix assets, investment, stock, debtor, cash के लिए एक rule, rule number one, rule number one, number one लिखा हूं, ठीक है, rule number one. Profit and loss के लिए rule number two, rule number two, पहला अपना स्टेप यही रहेगा, बैलेंस शीट को पूरा साफ कर दो झाड़ू मार के, जितना भी आपको लाइबिलिटी दिखाई दे रहा है, outsider liability, outsider liability, debenture, bank loan, creditor, bills payable. Number three, कुछ रिजर्व दिखाई दे रहा है, नंबर फोर, और प्रेफरेंशियल कैपिटल दिखाई दे रहा है, नंबर फाइव, इक्विटी शेयर दिखाई दे रहा है, नंबर सिक्स। कितना इजी था। तो मैं ये बोल रहा हूँ, ये सबको क्लोज करने का, फिक्सेड सेपरेट लेजर है, इन्वेस्टमेंट सेपरेट लेजर है, स्टॉक सेपरेट लेजर है, सबको ट्रांसफर कर दो रियलाइजेशन अकाउंट में, whether taken over by new company और नॉट। फिर से बोलूं, सब एसेट जितना भी एसेट रहेगा न्यू कंपनी लेके जा रहे हैं या नहीं लेके जा रहे हैं उससे कुछ मतलब नहीं है। आंख बंद करके, मतलब आंख खुला रखो, पूरा एसेट ट्रांसफर कर दो रियलाइजेशन अकाउंट में at a book value. Book value मतलब जो बैलेंस शीट में दिखता है उसको बुक वैल्यू बोलते हैं, जो बैलेंस शीट में दिखता है उसको बुक वैल्यू बोलते हैं। जैसा बैलेंस शीट में अगर, आ, फिक्स्ड सौ रुपया दिख रहा है तो सौ रुपया इज द बुक वैल्यू, सुना जा रहा है, सौ रुपया इज द बुक वैल्यू, तो बुक वैल्यू पे ट्रांसफर कर देना। स्टार्ट करते हैं entry number one, ट्रांसफर, पहले सुनो ना, पहले चार सीख लो, वीडियो पॉज करना, फिर तुम अच्छे से लिख लेना, ठीक है। Transfer all asset to realisation whether taken over और नॉट बाय न्यू कंपनी। सुन रहे हो, वेदर टेकन ओवर और नॉट बाय न्यू कंपनी नहीं लिखा, समझ जाओ। तो सब एसेट ट्रांसफर कर दो रियलाइजेशन में। आप सबको मालूम है बेसिक चीज, एसेट कौन सा बैलेंस होता है बेटा, एसेट होता है डेबिट, लेकिन किसको बताने का नहीं, लायबिलिटी होता है क्रेडिट। तो उसको ट्रांसफर करना, उसको ट्रांसफर करना है तो एसेट्स को हम क्रेडिट कर देंगे। तो एंट्री क्या आएगा सर, एंट्री आएगा realisation account debit. Realisation account sir कौन सा अकाउंट है, ये नॉमिनल अकाउंट है। तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू सब एसेट्स का नाम लिखेंगे जैसा अभी हमारे नज़र के सामने है और जिगर के पास है फिक्स असेट, सब फिक्स असेट लिख देना। इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट, फिक्स असेट्स, जितना भी इन्वेस्टमेंट रहेगा, स्टॉक, डेटर, और क्या दिख रहा है आंखों से आपको, कैश दिख रहा है ना, रुको कंट्रोल, कैश के बारे में एक्सेप्शन है। If cash is not taken over then prepare cash account. अगर कैश नहीं लेके जा रहे हैं तो कैश को कैश अकाउंट में ट्रांसफर कर देना, मतलब एक नया लेजर बनाने का कैश अकाउंट। सर अगर कैश भी लेके जा रहे हैं तो, तो कैश भी आ जाएगा इधर, याद रहेगा। कैश के लिए एक्सेप्शन है। कैश अगर ट्रक में लेके जा रहे हैं तो कैश को भी ट्रांसफर कर देना रियलाइजेशन अकाउंट में। समझ में आया? तो ये रहा हमारा ट्रक, इस ट्रक में लेके जा रहे हैं या नहीं लेके जा रहे हैं उस जान दो मत नहीं बनाता हूँ। इस ट्रक में क्या लिखना, लेके जा रहे हैं नहीं लेके जा रहे हैं उससे कुछ मतलब नहीं, सब असेट ट्रांसफर कर दो रियलाइजेशन अकाउंट में। कैश के लिए एक्सेप्शन है, कैश अगर लेके जा रहे तो ही रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर करो, नहीं तो कैश अकाउंट बनाओ। फर्स्ट एंट्री सबको समझा, all asset transfer to realisation account whether taken over और नॉट. वर्ड याद रखो, whether taken over और नॉट, टेकन ओवर और नॉट, चुन चुन के पढ़ो। आगे बढ़ते तो कैश तो कैश अकाउंट में जाएगा, उसका एंट्री नहीं आता। थोड़ा नीचे आओ, प्रॉफिट और लॉस दिख रहा है बेटा, इक्विटी शेयर होल्डर लोग का रिजर्व उनका होता है तो लॉस भी उन्हीं का होता है, है ना। तो transfer of profit और loss account debit to equity share holder, तो इक्विटी, वो प्रॉफिट लॉस डेबिट है ना, उसको ट्रांसफर करने के लिए क्रेडिट करेंगे entry equity share holder account debit to profit and loss account. समझ में आया? Being loss debit balance of profit loss transfer to equity share holder. ऊपर वाले का नरेशन क्या लिखेंगे, being various asset transfer to realisation account. Okay, entry number third, asset side पूरा खत्म किया दिखाई दिया, लायबिलिटी साइड दिखाई दे रहा है, नीचे से जाओ, नीचे से debenture, bank loan, creditor, bills payable, all outsider liability. तो चार आउटसाइडर लायबिलिटी, पता चला न्यू कंपनी ना बिल्स पेबल नहीं लेके जा रहे, सुन रहे, बिल्स पेबल नहीं लेके जा रहे हैं, तो वो लोग एसेट लेके जा, लायबिलिटी लेके जा रहे हैं या नहीं लेके जा रहे हैं, all liability transfer to realisation.
Whether taken over by that purchasing company और नॉट। तो एंट्री क्या पास करेंगे, देखो इंग्लिश लिखा है सर ने, outsider liability transfer to realisation whether taken over और नॉट बाय न्यू कंपनी। तो एंट्री लायबिलिटी होता है क्रेडिट, उसको ट्रांसफर करने के लिए हम करेंगे debit. Entry debenture account debit, जो भी डिबेंचर का रेट रहेगा debenture account debit, bank loan account debit, debenture account debit, bank loan account debit, creditor account debit, bills जो जो दिख रहा है बेटा ब्रैकेट डाला हूं गाल पे, bills payable account debit to किधर, रियलाइजेशन अकाउंट में। चलो बुलावा आया है, रियलाइजेशन ने बुलाया है, तो all liability transfer to realisation, भगवान आपको बुलाया ना बुलाया। All asset transfer to realisation except cash whether taken over और नॉट। ठीक है, तो ये हो गया। थोड़ा ऊपर चलते हैं, रिजर्व दिखाई दे रहा है, रिजर्व, जनरल रिजर्व, दुनिया में जितना भी रिजर्व लिखा होगा सबका सब शेयर होल्डर को ट्रांसफर कर दो, इक्विटी शेयर होल्डर लोग को। एंट्री रिजर्व को ट्रांसफर करेंगे, entry general reserve account debit. अरे एकदम इजी है रे, समझ सुनाई आ रहा है? हेलो हेलो। तो general reserve account debit, profit and loss account debit, investment allowances reserve account debit to equity share holder. किधर ट्रांसफर कर देंगे? इक्विटी शेयर होल्डर। बोलो समझा, all reserve transfer to equity share holder account. थोड़ा ऊपर आओ, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दिखाई दे रहा है, तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर अलग है, इक्विटी शेयर होल्डर अलग है, आदमी अलग है, औरत अलग है। तो प्रेफरेंस शेयर यहाँ तक तो हो गया ना आपका, स्क्रीनशॉट ले लेना, पॉज करके लिख भी लेना। थोड़ा आगे चलते हैं, entry number five, preference share capital transfer to preference share holder. तो एंट्री क्या आएगा? प्रेफरेंस शेयर जो भी रेट रहेगा लिख देना, preference share capital account debit to preference share holder. आप फुल फॉर्म लिखना, मैं CA लिख सकता है, आपको पढ़ा रहा हूं मैं, आप फुल फॉर्म लिखना प्लीज। तो preference share capital account debit to preference share holder being preference share capital transfer to preference share holder. वैसी इक्विटी शेयर बोलता मेरा नंबर कब आएगा, रुक आएगा छोटे तेरा भी नंबर। तो इक्विटी शेयर कैपिटल को ट्रांसफर कर देंगे इक्विटी शेयर होल्डर में। यहाँ तक समझा? तो बेटा स्टार्टिंग का जो सात एंट्री है वो बैलेंस शीट ट्रांसफर करने का। तो पहला स्टेप क्या करोगे, आता है नहीं आता है, बैलेंस शीट में झाड़ू मार दो, चुन चुन के सबको ट्रांसफर कर दो जो जिधर आता है, है ना। वो नहीं क्या स्टेशन पे कैसा ट्रेन रुकता है तो सब अपना अपना घर पे भागते हैं ना, देखा है सब एक ही घर में घुसते हैं क्या कभी? नहीं ना, सब अपना अपना घर में जाते हैं। सेम वही लॉजिक से सब असेट्स और लाइबिलिटी जो जिधर आता है उसको ट्रांसफर करो। अभी आपको बता दिया कौन किधर आता है। अब इसके बाद क्या होता है, जब आप अपना बिजनेस किसी को बेचते हैं, जैसा मेरे पास कार है, मैं अपना कार बेचूंगा तो मुझे पैसा मिलेगा, उसको बोलते हैं कंसिडरेशन। ऐसी किसी ने हमारा बिजनेस परचेज किया तो वो हमें कंसिडरेशन देता है, परचेज कंसिडरेशन देता है, पैसा।
तो अब आते हैं अगला जो चार एंट्री है बेटा परचेस कंसिडरेशन के बारे में। किसके बारे में? Next four entry purchase consideration के बारे में। कम से कम तीन एंट्री आएगा और ज़्यादा से ज़्यादा चार एंट्री आएगा। तीन एंट्री कब आएगा? जब क्वेश्चन में प्रेफरेंस शेयर नहीं रहेगा तो तीन एंट्री आएगा, प्रेफरेंस शेयर रहेगा तो चार एंट्री आएगा। तो ध्यान देना, परचेस कंसिडरेशन, सोचो सामने वाला हमको दस लाख रुपए दे रहा है पूरा बिजनेस का, तो एंट्री आएगा, एंट्री आएगा that new company account debit, जो कंपनी हमें खरीद रही है, सोचो अमलगमेशन हो तो न्यू कंपनी, तो हम एंट्री पास करेंगे न्यू कंपनी अकाउंट डेबिट, ध्यान देना न्यू कंपनी अकाउंट डेबिट, वो कंपनी का नाम लिखा होगा, new company account debit to realisation. अच्छा एक बात आपने पूछा नहीं सर, आपने टाइम ही नहीं दिया, ये एसेट है ना सब किस पे ट्रांसफर होगा बेटा? ये सब का सब एसेट किस पे ट्रांसफर होगा? बुक वैल्यू पे। हाँ, बुक वैल्यू पे। बीवी लिखा हूँ, फेसबुक नहीं लिखा हूँ। हाँ, बीवी मतलब बुक वैल्यू, बुक वैल्यू मतलब जो बैलेंस शीट में दिखता है। ये लाइबिलिटी है ना, सबका सब बुक वैल्यू पे ट्रांसफर करने का, याद से। हाँ, इसमें रिवैल्यू फिगर नहीं लेना। आगे बढ़ो तो purchase consideration due, Mountain Dew नहीं, ड्यू, ड्यू एंट्री है, तो new company account debit to realisation, इसके सामने कौन सा आएगा? पीसी का अमाउंट आएगा। बताऊंगा पीसी कैसे कैलकुलेट करना है, आप एंट्री रट्टा मारो भाई। परचेस कंसिडरेशन ड्यू का एंट्री है, न्यू कंपनी टू रियलाइजेशन। अब ये पैसा मिलेगा तो जो परचेस कंसिडरेशन है सामने वाला हमें क्या क्या देता है? टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन देगा। है कि शादी कर रहे हो, दहेज मांग रहे हो, तो जब अपना बिजनेस हम बेचते हैं तो सामने वाला हमको शेयर से देता है, तो हम क्या लिखेंगे? Equity shares, equity shares in new company, हमें इक्विटी शेयर देगा, हमें प्रेफरेंस शेयर देगा, preference shares in new company. Shares के बदले में शेयर्स ही देते हैं, अगर कुछ शॉर्टेज रहेगा तो कैश देते हैं और कुछ नहीं देते हैं। हाँ क्या, cash account debit to new company debit किया था ना, उसको कैंसिल करने के लिए न्यू कंपनी क्रेडिट करेंगे। ये कौन सा एंट्री है? रिसीविंग पीसी, पीसी रिसीव करने का एंट्री है, सब डेबिट आइटम है। Equity share in new company, preference share in new company account debit, cash account debit to new company, उस पीसी का बाइफर्केशन। बाद में जो प्रेफरेंस शेयर है और इक्विटी शेयर है, इक्विटी शेयर ट्रांसफर होगा इक्विटी शेयर होल्डर को, प्रेफरेंस शेयर ट्रांसफर होगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को। तो transfer of preference shares in purchasing company to preference share holder, तो एंट्री क्या पास करेंगे? एंट्री के अभी प्रेफरेंस शेयर होल्डर का पहला कर लेते हैं, तो preference share in new company debit है ना, उसको कैंसिल करने के लिए क्रेडिट करेंगे तो to preference shares in a new company. Amalgamation रहेगा तो न्यू कंपनी रहेगा, एब्जॉर्प्शन रहेगा तो परचेसिंग कंपनी रहेगा। तो preference share in new company कहाँ ट्रांसफर करोगे? प्रेफरेंस शेयर होल्डर में। आप देख रहे हो डेबिट क्रेडिट कैंसिल हो गया, तो preference share holder account debit to preference share in new company. ऐसी इक्विटी शेयर कहाँ ट्रांसफर करोगे? इक्विटी शेयर होल्डर को, तो entry equity share in new company debit है, उसको कैंसिल करने के लिए क्रेडिट करेंगे तो लिखेंगे equity shares in a new company. तो डेबिट किसको करे सर? इक्विटी शेयर होल्डर को। कैश तो कैश अकाउंट में चले जाएगा। तो पहला step, step number one, balance sheet का आइटम ट्रांसफर करने का, समझ में आ रहा है। स्टेप नंबर टू, ये स्टेप नंबर टू था, पीसी का एंट्री पास कर लो। इसके बाद क्या करें सर? कभी-कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि कुछ ऐसा लायबिलिटी है जो न्यू कंपनी ने नहीं लेके गए, कुछ ऐसा एसेट है जो न्यू कंपनी नहीं लेके गए, इधर ही छोड़ दिए, ट्रक में नहीं लेके गए। तो payment of liability not taken over, सुन रहे हो, payment of liability not taken over. सोचो एग्जांपल, बिल्स पेबल लेके नहीं गए रे ट्रक में, तो ये रहा ट्रक, नहीं ट्रक क्यों बनाओ बार बार, आप सबको मालूम है बेसिक फंडा, हमने रियलाइजेशन अकाउंट में सब ट्रांसफ़र कर दिया, तो बिल्स पेबल भी ये से ट्रांसफ़र कर दिया। अब वो बिल्स पेबल को न्यू कंपनी नहीं लेके गई, तो हमारा कर्तव्य बनता है, हमारा ड्यूटी बनता है कि वो लाइबिलिटी पे करने का पाप लगेगा हमको, अगले जन्म फिर से पैदा होना पड़ेगा बिल्स पेबल ऑनर करने के लिए। तो पेमेंट और लाइबिलिटी नॉट टेकन ओवर, हम एंट्री क्या पास करेंगे सर? ये देखो बिल्स पेबल का नाम नहीं, अभी वो रियलाइजेशन अकाउंट में चले गया। कौन सा अकाउंट में गया? रियलाइजेशन अकाउंट का क्रेडिट साइड में गया है, तो उसको पे करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे realisation entry, realisation account debit, realisation account debit to what? Cash या बैंक, बैंक ही लिखते हैं हम लोग, realisation account debit to bank. समझा? अगर कोई लायबिलिटी या कोई एक्स्ट्रा पॉइंट है, अगर कोई लायबिलिटी न्यू कंपनी नहीं लेके जा रही है तो तुम पे करो, realisation account debit to bank, ठीक है। ऐसी सोचो कोई एसेट है जो न्यू कंपनी नहीं लेके गई, न्यू कंपनी नहीं लेके गई, एग्जाम्पल सोचो आप फिक्स्ड एसेट्स के अंदर फर्नीचर था, सुना ही आ रहा है फर्नीचर था, फर्नीचर डेबिट साइड में ट्रांसफर किया था, याद करो, तो सब असेट लेके गए, फर्नीचर इधर ही छोड़ दिए। तो हम क्या करेंगे, अगर उसका पैसा मिलता है, रियलाइज होता है तो बेचेंगे हम लोग, नहीं तो किधर पड़ोसी के दरवाजे पे छोड़ के भाग जाएंगे। तो रियलाइजेशन का डेबिट में ट्रांसफर किया फर्नीचर, अब ये फर्नीचर हमें बेचे तो दो हज़ार रुपये मिला, दस हज़ार का फर्नीचर था। तो realise asset which is not taken over by purchasing company, entry क्या आएगा, पैसा आएगा, पैसा। तो entry bank account debit to realisation.
समझ में आ रहा है? क्योंकि फर्नीचर क्यों नहीं यूज, क्योंकि फर्नीचर का नामो निशान मिट गया है रे, रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर हो गया ना फर्नीचर। तो दो एंट्री किसका, एसेट्स और लायबिलिटी जो नहीं लगेगा उसका एंट्री। अब आते हैं कुछ खर्चा, ये सब करने में खर्चा होता है, तो एंट्री नंबर तेरह जरूर। Realisation expense paid by vendor, vendor बताया ना जो, अ, वेंडर कंपनी का एंट्री पास कर रहे हैं, तो ये सब करने में दो हज़ार दस हज़ार रुपये खर्चा हुआ। कितना खर्चा हुआ? दस हज़ार, चलो बारह हज़ार पकड़ लो। तो realisation expense paid by vendor company खर्चा हुआ ना, तो हम लोग एंट्री पास करेंगे realisation account debit, realisation account debit to bank. समझा? चलो अमाउंट भी ले लेता हूँ। रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट बारह हज़ार, तो बारह हज़ार हमारा खर्चा हुआ, तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट बारह हज़ार, पैसा गया बारह हज़ार। लेकिन कभी-कभी बेटा ऐसा बोलते हैं कि जितना भी खर्चा हुआ ना उसमें से दस हज़ार वेंडर कंपनी ने, देखो यार बता रहा हूँ, सोचो बारह हज़ार खर्चा हुआ, तो जो परचेसिंग कंपनी है ना वो बोलती है कि मैं तेरे को दस हज़ार देता है, बाकी दो हज़ार तू भी बर्दाश्त कर। ये परचेसिंग कंपनी बर्दाश्त कर रही है, परचेसिंग कंपनी, बाकी ये वेंडर कंपनी दे रही है। तब एंट्री क्या करेंगे, ध्यान देना। एक्सपेंसेस रीइम्बर्स मिला, एक्सपेंसेस रीइम्बर्स बाय, रीइम्बर्स मतलब बेटा एक काम करो, आप, अ, रेस्टोरेंट में खाना खा के आओ, बिल दे दो, दो हज़ार का खाना खाए, बिल बनाए, पैसा मेरे से ले लेना, एग्जाम्पल था। तो इसी को बोलते हैं रीइम्बर्स, मतलब आपका खर्चा नहीं हुआ, खर्चा तो मेरा हुआ। तो expenses reimburse by purchasing company, तो प-, इसमें दो दो एंट्री आएगा। पहला on payment by vendor company, पहला वेंडर कंपनी पे करेगी तो एंट्री क्या आएगा बेटा, इसका एंट्री पास करेंगे, दो एंट्री पास करेंगे। परचेसिंग कंपनी, पीसी में नहीं लेना है इसको, हाँ क्या, purchasing company account debit, realisation account debit to bank. ये खर्चा करने का एंट्री हो गया। एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। खर्चा किया बारह हजार, दो हजार हमने बर्दाश्त किया, दस हजार रुपया परचेसिंग कंपनी बर्दाश्त कर रही है। अब जब रीइम्बर्स होगा, रीइम्बर्स होगा तब एंट्री क्या पास करेंगे सर जी, रीइम्बर्स होगा तो तब एंट्री आएगा रीइम्बर्स में। अभी अब मुझे पैसा मिलेगा मेरे को जितना भी मैंने खर्चा किया था, bank account debit to purchasing company, ये अच्छे से लिख लेना बेटा, bank account debit to purchasing company. कितना, कितना रीइम्बर्समेंट होगा, दस हज़ार हमें भर के मिल गया। सबको समझा, purchasing company debit credit cancel हो जाता है यार, इसको पीसी में गलती से मत लेना, सुन रहे हो, गलती से मत लेना, उसी लेजर में आएगा, डेबिट क्रेडिट कैंसिल हो जाएगा। समझा एक्सपेंस का एंट्री। और सब करने के बाद रियलाइजेशन अकाउंट टैली करना, प्रॉफिट आएगा तो प्रॉफिट आएगा तो एंट्री आता है रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट, जो भी प्रॉफिट रहता है इक्विटी शेयर होल्डर का होता है, लॉस रहेगा तो उसका उल्टा एंट्री मार देना, realisation account debit equity share holder. याद रहेगा बेटा, चौदह एंट्री, चौदह एंट्री याद रहेगा। What is the step number one? Step number one, balance sheet item सब ट्रांसफर कर दो। स्टेप नंबर टू, पीसी का चार एंट्री। स्टेप नंबर थ्री, कुछ एसेट्स और लाइबिलिटी जो नहीं पे किया था वो सब कर लो, एक्सपेंस कर लो, और स्टेप नंबर फोर क्लोज करो। चार स्टेप और अच्छे से रट्टा मार लो, समझा अच्छे से बोलो ओके। तो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट कंपनी का बुक में। सुन रहे बेटा, नेक्स्ट कंपनी का थोड़ा रुको, कलर चेंज करने दो हमको, व्यू कलर, कलर का पेज कलर। तो अभी हम लोग बेटा नेक्स्ट कंपनी बुक में चलेंगे, सुन रहे हैं, नेक्स्ट कंपनी का बुक में चलेंगे, जहां पर हम लोग पास करेंगे journal entry in the book of किसका, journal entry in the book of purchasing company book में अब हम लोग एंट्री पास करेंगे। सुन रहे हैं, journal entry in the book of purchasing company. Okay, दिख रहा है अच्छे से, हाँ। तो सुनो, अब हम चलते हैं, आ, ये तो हो गया, सबको समझ गया, ये वाला पार्ट सबको समझ गया बेटा। जर्नल एंट्री किसका बुक में किया हमने, वेंडर कंपनी का बुक में पास किया, वेंडर कंपनी का बुक में। सिक्स प्लस फोर तो पीसी और बैलेंस शीट का हो गया, बाकी एक्स्ट्रा एंट्री, ठीक है। अब आते हैं जो कंपनी बिजनेस अपना परचेस किया, देखो ऊपर ड्राइंग में, देखो ऊपर ड्राइंग में अमलगमेशन में, अमलगमेशन में न्यू कंपनी बनाते हैं एबीसी और एब्जॉर्प्शन में रिलायंस, तो इनका बुक में क्या एंट्री आएगा वो हम करते हैं। रुको थोड़ा कलर सेट करने दो, पेज कलर, मोर कलर, ठीक है, अभी डिसेंट दिख रहा है ना, थोड़ा अच्छा दिखना चाहिए ना कलर। हाँ तो सुनो, तो अभी हम पास करते हैं न्यू कंपनी बुक में एंट्री आते हैं। चलो नीचे चलते हैं, journal entry in the book of purchasing company या न्यू कंपनी। बेटा दो मेथड है इसमें, दो मेथड है, एक का नाम है परचेस मेथड, दूसरे का नाम है मर्जर मेथड। परचेस मेथड और मर्जर मेथड, सुन रहे हैं, एक परचेस मेथड है, दूसरा मर्जर मेथड है। तो कैसे करेंगे परचेस मेथड और मर्जर मेथड में? मर्जर मेथड के लिए पांच रूल्स हैं, मर्जर मेथड के लिए पांच रूल्स हैं, वो पांच रूल्स याद रहेगा तो मर्जर मेथड है, अगर एक भी रूल्स फॉलो नहीं किया तो परचेस मेथड है। हम लोग को नेक्स्ट वीडियो में कवर करते हैं journal entry in the book of purchasing company. सबको ये तो समझ गया ना, पहले इतना समझा, journal entry in the book of vendor company समझ गया अच्छे से, ठीक है। वो नेक्स्ट पार्ट का वीडियो में करते हैं journal entry in the book of purchasing company, ठीक है। चलो।